How to fix Canera Recovery App? You have denied some permission problem नमस्कार दोस्तों सो आगर अब सभी का तिकिराच योट्यूब टैनल पर तो दोस्तों जब हम Canera Recovery App को आपन करने जाते हैं तब दोस्तों हमें ये एरर देखने को मिल जाते हैं तो दोस्तों ये जो एरर है किस वज़े से आ रहा है कैसे आपका problem solve होगा यही मैं आपको इस वीडियो पर बताने वाला हूँ ठीक है? दोस्तों वीडियो को अंतक देखें जो भी solution है उसको follow कीजिए कि दोस्तों इसका solution काफी ज़्यादा आसान है और आप भी इसको एक ही बार में fix कर पाऊगे ठीक है? तो यहाँ पर दोस्तों यह लिखा हुआ है कि आपने कोई permission को denied किया हुआ है तो उसको allow करना परेगा तो कैसे करना है आए यह देख लेते हैं लेकिन दोस्तों यहाँ पर वीडियो शुरू करने से पहले make sure आप चैनल को subscribe करते हुए bell icon को click करें अगर आप online पैसा कमाना चाते हैं तो दोस्तों वीडियो description पर आपको link मिल जाएगा किसी भी problem के regarding पर आप हमें twitter पर follow करके message कर सकते हैं चलिए वीडियो शुरू करते हैं यहाँ पर दोस्तों आपको दिखाई दे रहा होगा ok button ठीक है? तो आपको ok button पे click करना है तो आपको directly लेके जाएगा आपके permission पे तो यह है आपका permission तो permission पे जाएए तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यह है आपका permissions तो आपको सारे permission जो है deny करके allow कर देना है ठीक है सारे permissions को तो deny करके allow करते जाएए और उसके बाद दोस्तो बेक करके आ जाएए और यहाँ पर आप OK कर दीजिए ठीक है तो दुबारा से बेक कीजिए अभी दोस्तो देख सकते यह जो error है आपको दुबारा से नहीं आ रहा है तो आप दोस्तो यहाँ पर mobile number 8 करें ठीक ह की बात सब्मिट करके आप इस एप को sign up कर पाऊगे ठीक है तो इस तरीके से आपका problem solve हो जागा तो के नेरा एप में दोस्तों आपको लोन रिकावरी वेहिकल लोन यह सब यहाँ पर आप कर सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर सब्मिट बटन है तो उसमें जाके आप इस एप को open कर सकते हैं तो यही है दोस्तों सिंपल सा सॉलुशन आपको बस permissions allow कर देना होता है और आपका problem solve दोस्तों मित करते हैं आपको वीडि